Good morning student, welcome to your class. बेटा हमने आपको चैप्टर इलेवन एक्सप्लेन किया था Kashmir ka saundarya. उसी चैप्टर का पार्ट टू आज हम एक्सप्लेन करेंगे कि Kashmir में प्राकृतिक सुंदरता के साथ साथ वहाँ पे दार्शनिक स्थल भी बहुत हैं। वहाँ के जो बगीचे हैं शालीमार बाग और निशात बाग, उसके बारे में भी आज हम आपको एक्सप्लेन करके बताएंगे। तो बेटा आप सबको इस चैप्टर को बहुत ध्यान से समझना है और रीड भी करना है। ओके बेटा, हम लोग हिंदी लिटरेचर में चैप्टर इलेवन Kashmir ka saundarya, उस चैप्टर को हम लोग अभी पढ़ रहे थे। हमने आपको इसकी प्राकृतिक सुंदरता के बारे में बताया था। आज हम आपको वहाँ के Kashmir के दर्शनीय स्थलों के बारे में भी आपको बताएंगे। ओके, शालीमार बाग श्रीनगर से लगभग दस किलोमीटर दूर है। बाग तक सड़क के रास्ते से भी पहुंचा जा सकता है और डल झीलों में नाव और शिकार शिकारों द्वारा भी वहां तक पहुंचा जा सकता है। आओ इस बाग की सैर करें। जो शालीमार बाग है वो श्रीनगर से लगभग मतलब दस किलोमीटर की दूरी पर है। बाग तक जाने के लिए सड़क के रास्ते से भी जाया जा सकता है और डल झील में नाव और शिकारों द्वारा भी जाया जा सकता है। शिकारा मीन्स होता है विशेष प्रकार की नाव। आओ इस बाग की सैर करें। आप ये पिक्चर में बाग देख रहे हैं, कितना सुंदर है ना ये बाग, शालीमार बाग। ये Kashmir श्रीनगर से लगभग दस किलोमीटर की दूरी पर है। इस बाग में सड़क के माध्यम से भी जाया जा सकता है और डल झील में नाव के द्वारा भी यहाँ पर पहुंचा जा सकता है। ओके, शालीमार बाग सीढ़ी नुमा है। यहाँ बहुत सुंदर सुंदर पेड़ हैं। क्यारियों में कैसे रंग बिरंगे फूल लगे हैं। पीले रंग के बड़े बड़े फूल बहुत सुंदर लगते हैं। खुनामी, चेरी, बादाम, आड़ू के पेड़ बहुत सुंदर लगते हैं। शालीमार बाग जो है वो सीढ़ी नुमा है। यहाँ बहुत ही सुंदर सुंदर पेड़ हैं। क्यारियों में रंग बिरंगे फूल लगे हैं और पीले रंग के बड़े बड़े फूल बहुत ही सुंदर लगते हैं। खुनामी, चेरी, बादाम और आड़ू के पेड़ भी बहुत सुंदर लगते हैं। आप पिक्चर में देख रहे हैं क्यारियों में पीले रंग के बड़े बड़े फूल लगे हैं और ये सीढ़ी नुमा बाग है।
सेब के ये पेड़ तो देखो, अपने फलों के बोझ से झुके कितने अच्छे लगते हैं। पेड़ पर सेब ही सेब हैं, पत्तों का तो कहीं नाम ही नहीं है। Kashmir में सेब सबसे ज़्यादा होता है। सेब के जो पेड़ हैं वो बहुत ज़्यादा हैं। अपने फलों के, अपने फल की वजह से जो पेड़ बोझ से झुके हुए कितने अच्छे लग रहे हैं। पेड़ पर लग रहा है कि सेब ही सेब है, पत्ते तो कहीं दिख ही नहीं रहे, पत्तों का तो कहीं नाम ही नहीं है। यह बाग की पहली सीढ़ी है। जैसे जैसे तुम ऊपर चढ़ते जाओगे तुम्हें ऐसी ही सीढ़ियाँ मिलेंगी। प्रत्येक सीढ़ी पर हरी हरी घास का नरम नरम फर्श, फूलों की क्यारियाँ और फलों से लदे पेड़ दिखाई देंगे। यह बाग की जो है वो पहली सीढ़ी है। जैसे जैसे, जैसे आप ये पिक्चर में देख रहे हैं, बाग की पहली सीढ़ी है। जैसे जैसे तुम ऊपर चढ़ते जाओगे तुम्हें ऐसी ही सीढ़ियाँ मिलेंगी। प्रत्येक सीढ़ी पर हरी हरी घास का नरम नरम फर्श और फूलों की क्यारियाँ और फलों से लदे पेड़ दिखाई देंगे। देखो इस बाग के बीचों बीच यह क्या है? यह एक नहर है जो एक सीढ़ी, एक एक सीढ़ी पर उतरती हुई नीचे डल झील में जा गिरती है। जब यह एक सीढ़ी से दूसरी सीढ़ी पर उतरती है तो ऐसा लगता है कि मानो छोटा सा झरना है। इस बाग के बीचों बीच में यह क्या है? जो बाग है उसके बीचों बीच में क्या है? यह एक नहर है जो एक सीढ़ी पर दूसरी सीढ़ी पर उतरती हुई नीचे डल झील में जा गिरती है। जब यह एक सीढ़ी से दूसरी सीढ़ी पर उतरती है तो जैसा लगता है कि मानो कोई छोटा सा झरना है। चौथी सीढ़ी पर बने इस तालाब को देखो। तालाब में बने इन बने इन फव्वारों की ओर ध्यान दो। जिस समय ये सारे फव्वारे छूटते होंगे उस समय का दृश्य कितना लुभावना लगता होगा। ये चिनार के वृक्ष कितने बड़े बड़े हैं। कहते हैं इन्हें भी बादशाह जहांगीर ने ही लगवाया है। आप ये पिक्चर में देख रहे हैं इस सीढ़ी पे जो पानी का जब गिरता है तो जैसे लगता है कि मानो कोई छोटा सा झरना है। और चौथी सीढ़ी पर जो तालाब को देखो, तालाब में बने इन फव्वारों को देखो। ये आपके फव्वारे दिख रहे हैं, आपको फाउंटेन दिख रहे हैं ना। जिस समय ये सारे फव्वारे एक साथ छूटते होंगे उस समय का दृश्य कितना लुभावना लगता होगा। लुभावना मीन्स होता है मनमोहने वाला।
ये चिनार के वृक्ष कितने बड़े बड़े हैं, जो चिनार के वृक्ष कितने बड़े बड़े हैं, कहते हैं कि इन्हें भी बादशाह जहांगीर ने ही लगवाया था। जो पेड़ बादशाह, जो चिनार के वृक्ष हैं, वो किसने लगवाया था? बादशाह जहांगीर ने लगवाया था। आओ अब निशात बाग की सैर करने चले। निषाद शब्द का अर्थ है प्रसन्नता। निषाद जो शब्द है उसका अर्थ क्या है? प्रसन्नता। सचमुच यह बाग दर्शकों के मन को प्रसन्नता से भर देता है। इसमें संदेह नहीं कि निशात बाग भारत के सबसे सुंदर बागों में से एक है। जो निषाद का अर्थ है प्रसन्नता, यानी कि निषाद का शब्द प्रसन्नता यानी देखकर खुशी होना, प्रसन्नता होना। सचमुच यह बाग बाग जो है वो दर्शकों के मन को प्रसन्नता से भर देता होगा, मतलब खुशी से भर देता होगा। इसमें संदेह नहीं कि निशात बाग जो है वो भारत में सबसे सुंदर बागों में से एक है। निशात बाग को शाहजहाँ की बेगम के पिता आसफ जहाँ ने लगवाया था। आसफ जहाँ को यह बाग प्राणों से भी प्यारा था। जो निशात बाग है वो शाहजहाँ की बेगम यानी कि शाहजहाँ की पत्नी के पिताजी ने आसफ जहाँ ने लगवाया था। आसफ जहाँ जो थे वो उनको यह बाग जो था वो प्राणों से भी, जो निशात बाग था उनको अपने प्राणों से भी ज़्यादा प्यारा था। शालीमार बाग की तरह यह बाग भी सीढ़ीनुमा है। बाग के बीचों बीच बने छोटे छोटे तालाबों को देखो, ये नहर द्वारा आपस में एक दूसरे से मिलते हुए हैं। यहाँ बहुत से फव्वारे हैं। यहाँ के फव्वारों से बाग की शोभा कितनी बढ़ गई है। जो शालीमार बाग की तरह यह बाग भी क्या है, सीढ़ी नुमा है। बाग के बीच में बीचों बीच बने छोटे छोटे तालाबों को देखो, ये नहर के द्वारा एक दूसरे से आपस में मिलते हैं। यहाँ बहुत से फव्वारे भी हैं। यह फव्वारों से बागों की शोभा कितनी बढ़ गई है। आप ये बाग देख रहे हैं, सचमुच वाकई में कितना ही सुंदर है ना। यहाँ क्यारियाँ बनी हुई हैं, एक दूसरे से ये मिलते हुए फव्वारे जब बागों एक साथ ओपन होते होंगे, खुलते होंगे तो बाग की शोभा कितनी बढ़ जाती होगी। इस बाग में लगी फूलों की क्यारियों को तो देखो, इसमें इनमें रंग बिरंगे फूल खिले हुए हैं। लाल, पीले, नीले फूलों की क्यारियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं। चारों ओर कितनी सुगंध है। आप इस पिक्चर में देख रहे हैं, कहीं पर लाल, कहीं पर पीले, कहीं पर नीले फूलों की क्यारियाँ कितनी सुंदर लग रही हैं। चारों ओर कितनी सुगंध है।
Kashmir सौंदर्य की खान है। शालीमार और निशात के अतिरिक्त Kashmir घाटी में और भी कई पर्यटन स्थल हैं। Kashmir जो है वो सौंदर्य का क्या है? खान है। शालीमार और निशात के अतिरिक्त वहाँ पर Kashmir में और भी कई पर्यटन स्थल हैं। इन पर्यटन स्थलों में डल झील, चार चिनार, गुलमर्ग, खिलनमर्ग, अमरनाथ की गुफा आदि प्रमुख है। Kashmir जो है वो सौंदर्य का क्या है? खान है। शालीमार और निशात के अतिरिक्त वहाँ पर और भी कई पर्यटन स्थल हैं। इन पर्यटन स्थलों में सबसे प्रसिद्ध जो धार्मिक स्थल है वो इन पर्यटन स्थलों में डल झील है, चार चिनार है, गुलमर्ग है, खिलनमर्ग है और कई पर्यटन स्थल चश्मे दाई खिलन मर्ग, चश्मे शाही आदि प्रमुख हैं। ये इतने पर्यटन स्थल हैं। इनके अतिरिक्त प्रसिद्ध जो धार्मिक स्थल है वो माता वैष्णो देवी गुफा, अमरनाथ की गुफा, हजरत बल मस्जिद और रघुनाथ मंदिर भी इसी घाटी में स्थित है। इन सब के अलावा Kashmir में सबसे अधिक प्रसिद्ध जो धार्मिक स्थल है वो माता वैष्णो देवी की गुफा, अमरनाथ की गुफा, हजरत बल मस्जिद और रघुनाथ मंदिर भी इसी घाटी में स्थित है। ये सभी पर्यटन स्थल पूरा वर्ष पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। ये जो पर्यटन स्थल हैं ये पूरे वर्ष यानी हर साल, पूरे साल ये पर्यटकों को अपनी ओर आकर्षित करते हैं। भारतीय ही नहीं अपितु विदेशी पर्यटक भी यहाँ बड़ी संख्या में आते हैं। केवल भारत के लोग ही नहीं, विदेशी जो पर्यटक हैं, जो विदेश के लोग भी हैं, वो बहुत बड़ी संख्या में यहाँ पर आते हैं। प्रकृति के इन दृश्यों के कारण पर्वतों में स्थित इस घाटी को पृथ्वी का स्वर्ग कहते हैं। इतना सुंदर है Kashmir, इतना खूबसूरत है कि प्रकृति के इन्हीं दृश्यों के कारण पर्वतों में जो ये स्थित घाटी है इसको क्या कहा गया है? पृथ्वी का स्वर्ग कहते हैं। Kashmir को क्या कहते हैं? पृथ्वी का स्वर्ग कहते हैं। तभी तो शाहजहाँ ने कहा था, यदि पृथ्वी पर कहीं स्वर्ग है तो वह यही है, यही है, यहाँ ही है। मतलब इतना सुंदर है Kashmir कि इसकी प्राकृतिक सुंदरता को देखते हुए शाहजहाँ ने कहा था कि यदि पृथ्वी पर कहीं स्वर्ग है तो कहाँ है? यही है, तो वह यही है, यही है, यहाँ ही है। मतलब कि Kashmir ही पृथ्वी का स्वर्ग है।
ओके बेटा, मैंने आपको ये चैप्टर एक्सप्लेन कर दिया है। आपको पूरे चैप्टर को, आपका जो होमवर्क है वो पूरे चैप्टर को बहुत ही अच्छे से रीड करना है। ओके, पूरा पार्ट वन से लेके पूरे चैप्टर, फुल चैप्टर आपको बहुत अच्छे से रीड करना है और उसको समझना है। Okay, thank you, have a nice day.